Bihar में सरकार है या नहीं? Bihar में मुख्यमंत्री हैं या नहीं? Bihar में डीजीपी है या नहीं? Bihar में कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज है या नहीं? दोस्तों, ये सवाल आज मैं क्यों उठा रहा हूं, या फिर मेरा मिजाज आज इतने गुस्से में क्यों है, उसके पीछे वजह है दोस्तों। Bihar में एक ऐसी घटना होती है जो शर्मसार कर देती है लोकतंत्र को, जो सोचने पर मजबूर कर देती है कि क्या वाकई हम एक सुरक्षित समाज में रह रहे हैं, हम आजाद हिंदुस्तान के नागरिक हैं। Bihar के Nawada में महादलितों के घर फूंक दिए जाते हैं, एक दो नहीं सौ घर। घर फूंकने से पहले पचास राउंड फायरिंग होती है, लेकिन गोलियों की यह आवाज Nawada में पुलिस के कानों तक नहीं पहुंचती। जब वहां के स्थानीय लोग पुलिस को फोन करते हैं, कप्तान को फोन करते हैं, तो वो कहते हैं कि हमने पुलिस फोर्स भेज दी है। सवाल खड़ा होता है कि Nawada में इस तरह की घटना हो जाती है, उस घटना के होने से पहले क्या इस तरह की किसी आशंका को नहीं भांपा गया था? और घटना होने के बाद जिस तरह की लापरवाही Bihar की सरकार और Bihar के शासन प्रशासन ने दिखाई है, वो दोस्तों बड़ी शर्मनाक है। शर्मनाक Nitish Kumar की चुप्पी भी है। वो Nitish Kumar जो मुख्यमंत्री पद पर बने रहने के लिए बीते दो दशक से सिर्फ सौदेबाजी कर रहे हैं, कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं, लेकिन Nawada की घटना पर वो खामोश हैं। Nitish Kumar प्रधानमंत्री narendra modi के हाथ देख सकते हैं, प्रधानमंत्री narendra modi के चरणों में दंडवत हो सकते हैं, लेकिन Nitish Kumar अपने राज्य को संभाल नहीं सकते। महादलितों के घर फूंके गए दोस्तों, वो समाज जो शोषित है, वंचित है, पीड़ित है, जिसके नाम पर खूब राजनीति होती है, जिसके नाम पर वोट बटोरे जाते हैं, जिसके नाम पर अपनी सियासत चमकाई जाती है, आप उसको सुरक्षा का माहौल नहीं दे सकते। बस्ती में घुसकर सौ दबंग आते हैं, फायरिंग करते हैं, आग लगाते हैं, मासूम बच्चे चीखते हैं, लेकिन Bihar में सरकार के कानों पर जू नहीं रेंगती है। कानों में रुई ठूंस कर बैठी हुई Nitish Kumar की सरकार जिस तरह से इस पूरे मामले को डील कर रही है दोस्तों, उस पर भी कई सवाल हैं। सवाल कई चुप्पियों पर भी हैं, सवाल प्रधानमंत्री narendra modi की चुप्पी पर भी है। जब अपनी वाहवाही करनी हो, जब अपनी पीठ ठोकनी हो तो प्रधानमंत्री खूब बोलते हैं, घंटों भाषण देते हैं, लेकिन जब बात मणिपुर की आती है तो प्रधानमंत्री खामोश हो जाते हैं। जब बात हाथरस की घटना की आती है प्रधानमंत्री चुप हो जाते हैं। जब महाराष्ट्र की घटना की बात होती है खामोश हो जाते हैं। और जब Nitish Kumar के राज में, उनके सहयोगी Nitish Kumar के राज में Nawada में फूंक दिए जाते हैं महादलितों के घर, तब भी प्रधानमंत्री खामोश रहते हैं।
लेकिन दोस्तों, इस घटना पर विपक्ष खूब सवाल खड़े कर रहा है, विपक्ष सवाल पूछ रहा है। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav ने भी Nitish Kumar की सरकार पर हमला बोला है। tejashwi yadav ने सवाल पूछे। दोस्तों, tejashwi yadav ने प्रधानमंत्री narendra modi से भी सवाल पूछे। tejashwi yadav ने अपने एक्स पर लिखा है कि आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी, Bihar में आपकी डबल इंजन पावर्ड सरकार में दलितों के घर जला दिए गए, ये भारत देश की ही घटना है। कृपया इस मंगल राज पर दो शब्द तो कह दीजिए कि ये सब प्रभु की मर्जी से हो रहा है। इस पर एनडीए के बड़बोले शक्तिशाली नेताओं का कोई वश नहीं है। यह भी बता दीजिए कि Bihar में तीसरे नंबर की पार्टी के मुख्यमंत्री ने महीनों से बोलना बंद कर रखा है। वो ना तो मीडिया से बात करते हैं ना पब्लिक से। वो जो भी बोलते हैं वो अधिकारियों का ही लिखा हुआ बोलते हैं, क्योंकि जब वो स्वयं का बोलते हैं तो कहीं से कहीं और कुछ से कुछ बोलने लग जाते हैं। शायद इसलिए ही ये पाबंदी लगाई गई है। एनडीए को Bihar की नहीं बल्कि अपराधियों की चिंता है। ये tejashwi yadav ने दोस्तों सवाल खड़े किए हैं, अहम सवाल है जिन पर बात हो रही है। इसके अलावा दोस्तों rahul gandhi, नेता विपक्ष rahul gandhi ने भी सवाल पूछे हैं। Nawada में महादलितों का पूरा टोला जला देना, 80 से ज्यादा परिवारों के घरों को नष्ट कर देना Bihar में बहुजनों के विरुद्ध अन्याय की डरावनी तस्वीर उजागर कर रहा है। अपना घर संपत्ति खो चुके इन दलित परिवारों की चीत्कार और भयंकर गोलीबारी की गूंज से वंचित समाज में मचा आतंक भी Bihar की सोई हुई सरकार को जगाने में कामयाब नहीं हो पाया। भाजपा और एनडीए के सहयोगी दलों के नेतृत्व में ऐसे अराजक तत्व शरण पाते हैं, भारत के बहुजनों को डराते हैं, दबाते हैं, ताकि वो अपने सामाजिक और संवैधानिक अधिकार भी न मांग पाए। और प्रधानमंत्री का मौन इस बड़े षड्यंत्र पर स्वीकृति की मोहर है। Bihar सरकार और राज्य पुलिस को इस शर्मनाक अपराध के सभी दोषियों के खिलाफ त्वरित और सख्त कार्रवाई कर पीड़ित परिवारों का पुनर्वास कराकर उन्हें पूर्ण न्याय दिलाना चाहिए। दोस्तों, ये सवाल rahul gandhi ने उठाए हैं, लेकिन ये तो विपक्ष के सवाल हैं। विपक्ष का काम सवाल उठाना हो सकता है, ऐसा सत्ता पक्ष कह सकता है। लेकिन दोस्तों, कुछ सवाल एनडीए के सहयोगियों ने भी उठाए हैं, वो सवाल भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, जिस तरह से सहयोगी सवाल उठा रहे हैं, priyanka gandhi, priyanka gandhi ने भी सवाल पूछे हैं। Nawada Bihar में महादलितों के 80 से ज्यादा घरों को जला देने की घटना बेहद खौफनाक और निंदनीय है। दर्जनों राउंड फायरिंग करते हुए इतने बड़े पैमाने पर आतंक मचाकर लोगों को बेघर कर देना यह दिखाता है कि प्रदेश में कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है। आम ग्रामीण गरीब असुरक्षा और खौफ के साये में जीने को मजबूर है। मेरी राज्य सरकार से मांग है कि ऐसा अन्याय करने वाले दबंगों पर सख्त कार्रवाई हो और सभी पीड़ितों का समुचित पुनर्वास किया जाए। दोस्तों, ये बात भी निकलकर सामने आई है। इसके अलावा दोस्तों, जो एनडीए के तमाम सहयोगी हैं, जिसमें चिराग पासवान भी एक सहयोगी हैं, narendra modi की सरकार में मंत्री हैं। चिराग पासवान ने लिखा कि Bihar के Nawada में दबंगों और अपराधियों द्वारा महादलित टोले के लगभग 80 घरों में आग लगाने की खबर बेहद शर्मनाक और निंदनीय है। एनडीए सरकार का प्रमुख सहयोगी दल होने के नाते मैं माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी से मांग करता हूं कि ऐसे दोषियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार कर कठोर से कठोर सजा दी जाए और पीड़ितों की आर्थिक मदद का हर संभव प्रावधान किया जाए।
साथ ही मामले की न्यायिक जांच की भी मांग करता हूं ताकि भविष्य में कोई भी ऐसी घटना करने की हिमाकत न करे। पीड़ित परिजनों के प्रति मेरी और मेरी पार्टी की गहरी संवेदना है। मैं जल्द ही घटनास्थल का दौरा कर परिजनों से मुलाकात करूंगा। ये चिराग पासवान की बात है। इन सभी पोस्ट में एक बात कॉमन है, सबने कहा कि 80 से ज्यादा घर जलाए गए, लेकिन नवादा के एसपी ये कहते हैं कि सिर्फ 21 घर जलाए गए और उसके साथ भी वो सिर्फ जोड़ते हैं, सिर्फ जोड़ते हैं। ये बड़ा सवाल है दोस्तों। Bihar के नवादा में जिस तरह की घटना हुई है उसने लोकतंत्र को शर्मसार कर दिया है, सिस्टम पर सवाल खड़े कर दिए हैं, सवाल खड़े कर दिए हैं इस देश के प्रधानमंत्री narendra modi और Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar की चुप्पी पर। सरकार भले ही अपनी पीठ थपथपा रही है, इसमें जाति का एंगल निकाला जा रहा है, तमाम राजनीति हो रही है, लेकिन दोस्तों Bihar का नवादा आज सवाल पूछ रहा है कि वो भारत में है या नहीं है, वो Bihar में है या नहीं है, वो Nitish Kumar के लिए एक जिला है या नहीं है, और ये परिवार Nitish Kumar के लिए नागरिक है या नहीं। नागरिक छोड़ दीजिए, Nitish Kumar इन्हें वोटर मानते हैं या नहीं मानते हैं। क्या दलित समाज के साथ, महादलित समाज के साथ इसी तरह से Bihar में अन्याय होता रहेगा? यह भी एक बड़ा सवाल है दोस्तों। और जाहिर सी बात है कि Nitish Kumar इन तमाम सवालों के जवाब नहीं देंगे, लेकिन जवाबों को टटोलने की कोशिश आप भी करिए और हम भी कर रहे हैं, क्योंकि नवादा इसी देश का हिस्सा है। जिस तरह से मणिपुर को प्रधानमंत्री ने बिल्कुल छोड़ रखा है, उसी तरह से अब नवादा पर भी उनकी चुप्पी जारी रहेगी और ये चुप्पी दोस्तों देश के लिए बड़े सवाल खड़े करती है। फिलहाल इस वीडियो में मेरे साथ इतना ही। आप इस खबर पर, इस वीडियो पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा और ulta chasma uc को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।